एक समय की बात है भारत के एक छोटे से शहर में राज नाम का एक युवक रहता था वह अपनी मनमोहक मुस्कान और दयालू हृदय के लिए जाने जाते थे एक दिन एक स्थानी उत्सव में उनकी मुलाकात मीरा नाम की एक खुबसूरत लड़की से हुई उनकी नजरे मिली और ऐसा लगा जैसे दुनिया रुख गई हो राज और मीरा ने बातचीत शुरू की और उन्हें पता चला कि उनमें बहुत सारी समानताएं है उन दोनों को कविता, पुराने हिंदी गाने और नदी के किनारे लंबी सैर करना पसंद था उनकी दोस्ती गहरे और खुबसूरत प्यार में बदल गई जैसे जैसे मौसम बदला, वैसे वैसे उनका प्यार भी बदलता गया उन्हें चुनोतियों और बाधाओं का सामना करना पड़ा लेकिन एक दूसरे के लिए उनका प्यार और मजबूत होता गया राज अकसर हस्त लिखित प्रेम पत्रों और स्नेह के छोटे-छोटे इशारों से मीरा को आश्चर्य चकित कर देते थे एक शाम तारों से भरे आकाश के नीचे राज ने एक अंगूठी के साथ मीरा को प्रपोज किया जिसे उसने खरीदने के लिए कई महीनों से बचा कर रखा था हां कहते ही उसकी आँखों में खुशी के आंसु भराए उनके परिवार बहुत खुश हुए और उनके मिलन को आशिरवात दिया राज और मीरा की प्रेम कहानी आगे बढ़ती रही और उन्होंने प्यार, हंसी और अंगिनत खूपसूरत यादों से भरा जीवन बनाया उनकी प्रेम कहानी उन सभी के लिए प्रेरणा बन गई जिन्होंने इसे सुना प्रेम की शक्ति का एक प्रमान जो समय और प्रतिकूल परिस्थितियों से परे है